अगर आप भी हेल्थ के लिए sana makki का इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसको इस्तेमाल करने से आपको हेल्थ बेनिफिट्स हासिल हो ना हो, लेकिन आप बहुत सारे हेल्थ इश्यूज और कॉम्प्लिकेशंस में ज़रूर मुब्तला हो सकते हैं। क्योंकि सोशल मीडिया और टेलीविजन मॉर्निंग शोज में आपको दो तीन ड्रामेबाजों ने sana makki ke bare main जितनी भी इंफॉर्मेशन दी है उसमें से ज्यादातर इंफॉर्मेशन गलत है, क्योंकि इंफॉर्मेशन देने वाले या तो होम्योपैथिक डॉक्टर्स हैं या उन्होंने न्यूट्रिशन का कोई कोर्स कर रखा है, उन्हें सिरे से जड़ी बूटियों और हर्ब्स के बारे में पता ही नहीं। इसलिए अगर आप भी sana makki के इस्तेमाल से फायदा उठाना चाहते हैं, ना कि इसके खतरनाक साइड इफेक्ट्स का शिकार होना चाहते हैं जिनमें गुर्दों का फेल हो जाना और जिगर का तबाह बर्बाद हो जाना शामिल हैं, तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। Sana makki बहुत फायदेमंद चीज है। इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मौजूद है sana makki ke bare main, जिसका मफहूम ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर मौत का इलाज होता तो वो sana makki से किया जाता। इसको इस्तेमाल करने के बेशुमार फायदे हैं और ये आपको बहुत सारी बीमारियों और हेल्थ इशू से बचा सकती है, लेकिन सिर्फ उस सूरत में जब इसका ठीक तरीके से इस्तेमाल किया जाए। लेकिन अगर आप इसका गलत तरीके से इस्तेमाल करते हैं तो ये बेहद खतरनाक साबित हो सकती है। इसलिए अभी आपको sana makki को इस्तेमाल करने का सही तरीका बताते हैं, आपने इसे किस मिकदार में इस्तेमाल करना है, इसको इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या है, किन लोगों को sana makki माफक है और किन लोगों को इसका इस्तेमाल हरगिज नहीं करना चाहिए, और अगर इसको आप जरूरत से ज्यादा इस्तेमाल करते हैं तो आपको किन साइड इफेक्ट्स का सामना करना पड़ता है। ये तमाम इंफॉर्मेशन अभी आपके साथ शेयर करते हैं, इसलिए वीडियो को मिस बिल्कुल भी मत कीजिएगा और ना ही इसे स्किप कर करके देखिएगा। Sana makki का इस्तेमाल खून में कोलेस्ट्रॉल को तेजी से कम करता है और साथ में शरियानों की ब्लॉकेज का भी खात्मा करता है। Sana makki के इस्तेमाल से कब्ज का खात्मा हो जाता है। अगर आपको 20 साल पुरानी कब्ज भी है और वो किसी मेडिसिन या रेमडी के इस्तेमाल से खत्म होने का नाम नहीं ले रही तो sana makki को सिर्फ 5 से 6 दिन इस्तेमाल करके देखें, 20 साल पुरानी कब्ज भी ऐसे खत्म होगी कि दोबारा जिंदगी में आपको कब्ज नहीं होगी। इसके अंदर जबरदस्त पेन किलर खसूसियात पाई जाती हैं। इसका इस्तेमाल जिस्म की दर्दों का खात्मा करता है। इसका इस्तेमाल दिल को मजबूत करता है और दिल की बेशुमार बीमारियों जैसे कि हार्ट अटैक से महफूज रखने में मदद करता है। इसके इस्तेमाल से नजला जुकाम और इन जैसी दूसरी इन्फेक्शन का खात्मा हो जाता है, बल्कि नजला जुकाम और फ्लू के खात्मे के लिए ये एलोपैथिक मेडिसिन से 100 गुना से भी ज्यादा इफेक्टिव है। Sana makki के इस्तेमाल से सीने में जमी पुरानी से पुरानी बलगम पिघल कर जिस्म से बाहर निकल जाती है। ये आपके सीने और गले को साफ करती है। Sana makki पेशाब आवर है। इसको इस्तेमाल करने से पेशाब आता है, लेकिन इस पेशाब में जिस्म में मौजूद जितने भी गंदे और फाजिल मादे होते हैं वो जिस्म से बाहर निकल जाते हैं, यानी ये आपकी बॉडी को डिटॉक्स करती है। क्योंकि sana makki आपके खून को साफ करती है, इसलिए आपके चेहरे और स्किन पर निखार आता है और आपकी स्किन बिल्कुल मसाइल से पाक हो जाती है। लेकिन sana makki की तसीर बेहद गर्म होती है, आप इसे कलौंजी की तरह रोजाना इस्तेमाल नहीं कर सकते। Sana makki की मिसाल लाइफ सेविंग ड्रग जैसी है, जैसे एक मरते हुए इंसान को अगर लाइफ सेविंग ड्रग दी जाती है तो उसकी जान बचाई जा सकती है, लेकिन अगर एक बिल्कुल हेल्दी और सेहतमंद इंसान को वही ड्रग दी जाए तो वो उसकी जान ले भी सकती है।
अगर आप इसे रोजाना की बुनियाद पर इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं, जैसे कि मुख्तलिफ लोग आपसे कह रहे हैं कि इसकी टी बनाकर इस्तेमाल करें या मुख्तलिफ तरीकों से इसका इस्तेमाल बताया जा रहा है, तो रोजाना की बुनियाद पर इसको इस्तेमाल करने से आपका मैदा और हाजमे का निज़ाम तबाह बर्बाद होकर रह जाएंगे। आपके पेट में दर्दें होंगी, खाना आपसे ठीक तरह से हजम नहीं हो पाएगा, आपका पखाना बहुत नरम पड़ जाएगा, जिस वजह से आप अपने पखाने को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। उठते बैठते बिला कंट्रोल आपका पखाना निकल जाया करेगा। आपके मैदे, जिस्म और जिगर में गर्मी बैठ जाएगी। इसको रोजाना इस्तेमाल करने से आपकी बॉडी में पोटेशियम की कमी हो जाएगी, आपके गुर्दे शदीद मुतासर होंगे, गुर्दे फेल होने के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे, आपकी बॉडी में इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस पैदा हो जाएगा, आपका जिगर मुतासर होने लगेगा और बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस पैदा होना शुरू हो जाएंगी। और अगर आपको पहले से कोई हेल्थ इशू है, जैसे आपके मैदे या आंतों या पेट में जख्म है, तो इसका इस्तेमाल बेहद खतरनाक साबित हो सकता है। आपकी बॉडी में बेहद खतरनाक कॉम्प्लिकेशंस पैदा हो सकती हैं जो कि पूरी जिंदगी के लिए होंगी। इसलिए किसी भी सूरत में आप इसका रोजाना इस्तेमाल नहीं कर सकते, ना तो डायरेक्ट और ना ही चाय बनाकर। और जो लोग आपसे ये कहते हैं कि अगर आप रोजाना sana makki की चाय इस्तेमाल करते हैं तो आपका इम्यून सिस्टम मजबूत होता है, वो आपसे सरासर झूठ बोलते हैं, क्योंकि उन्हें असल में sana makki ke fayde और नुकसान और कैसे इसको इस्तेमाल करते हैं उसके बारे में कुछ पता ही नहीं। Sana makki का इस्तेमाल ना तो बच्चे कर सकते हैं, ना ही हामला खवातीन और ना ही फीडिंग मदर्स। इसी तरह जिन लोगों के मैदे में किसी भी किस्म की खराबी या मसला है वो भी इसको इस्तेमाल नहीं कर सकते। इसी तरह जिन लोगों के पेट या मैदे या आंतों में जख्म है वो भी इसको इस्तेमाल नहीं कर सकते। इसी तरह हाई ब्लड प्रेशर के मरीज भी हरगिज sana makki को इस्तेमाल नहीं करेंगे। हाई ब्लड प्रेशर के मरीजों के लिए तो sana makki का इस्तेमाल बेहद खतरनाक साबित हो सकता है, क्योंकि इसका मिजाज सख्त गर्म होता है, इसलिए ना तो सख्त मिजाज वाली खवातीन और ना ही मर्द इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर गर्म मिजाज वाली लड़कियां इसका इस्तेमाल करती हैं तो उनके चेहरे पर कील मुहासे, पिंपल और दाने वगैरह निकल आएंगे, उनकी स्किन रफ बढ़ जाएगी और बहुत सारे मखसूस मसाइल का भी सामना करना पड़ेगा। इसी तरह अगर गर्म मिजाज वाले मर्द इसका इस्तेमाल करते हैं तो उन्हें मुख्तलिफ मखसूस मसाइल का सामना करना पड़ेगा। आप हेल्थ बेनिफिट्स हासिल करने और अपने इम्यून सिस्टम को मजबूत करने के लिए सिर्फ कलौंजी और शहद का ही रोजाना इस्तेमाल कर सकते हैं। इन दोनों को रोजाना इस्तेमाल करने का कोई साइड इफेक्ट नहीं, बल्कि आपको बेशुमार हेल्थ बेनिफिट्स हासिल होते हैं। Sana makki को आप लगातार सिर्फ छह से सात दिन ही इस्तेमाल कर सकते हैं, उसके बाद कम से कम एक महीने की ब्रेक लेना लाजमी है। वीडियो को लाइक करें और मजीद वीडियोस के लिए Hakim Ali health and beauty tips को सब्सक्राइब करके घंटी का आइकॉन को दबा दें और ऑल नोटिफिकेशन को भी सिलेक्ट कर लीजिएगा। और इस वीडियो को तमाम ही सोशल नेटवर्क्स पर अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा।